दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंध केजरिवाल राजफ चरचड़ा अर पंजाब के मुख्यमंतरी भगवन मान एक प्रोग्राम के लिए शिर्कत करने नाकपुर के भट सभाग्रय में पहुंचे थे भट सभाग्रे में दर्शक पत्रकार और आम आदमी की कारीकरता बड़ी संख्य में मौचूद थे पेश समधाता संजे मिरे इनकी ये रिपोर्ट आईए देखते हैं नाकपुर के भट सभाग्रो में हाले में एक प्रोग्राम में शिर्कत करने पहुंचे दिल्ली के मुख्य मंतरी अर्विंद केजरिवाल और पंजाब के मुख्य मंतरी भगवन्त मान और रागोचड़ा आये थे अर्विंद केजरिवाल को सुनने के लिए पूरा भट सभाग्रो खचा खच भरा था पाउं रखने के लिए भी जगों नहीं थी अर्विंद केजरिवाल और भगवन मान के हांतों कारेक्रम का दीप प्रजवलन किया गया दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल और पंजाब के मुख्यमंतरी भगवन तमान और रागोव चड़ा इनका मंच पर सम्मान किया गया अर्विंद केजरिवाल का भाशन सुनने के लिए दर्शकों में काफी उस्सा दिखाई दिया केजरिवाल के सम्मान में कई नारे भी दिये गए दिये गए नारों से पूरा परिसर सराबोर हो उठा था जैसे ही भाशन करने केजरिवाल और भगवनतमान सामने आए तो दर्शकों ने जोरदार तानलिया बजा कर उनका स्वागत किया अपने भाशन के दर्मियान अर्विंद केजरिवाल इन्हों ने कई पहलों पर रोश डिडा ली ठीक उसी तरह पंजाब की मुख्यमंत्री भगवान तमान इन्होंने भी कई मुद्दों पर रोश डेडा ली अपने भाशन के दावरान भगवान मान इन्होंने पंजाब में चल रहा प्रष्टाचार और नशे के चपट में आये युगाओं को उससे मुक्ती देने की बात कहीं ब्रश्टाचारियों को खरी खोटी सुनाई भगवन्तमान इन्होंने पंजाब को फिर से एक बार नई संजीवनी देकर असली पंजाब बनाने की बात कहीं कभी कबार पंजाब दारासियं मिलखा सिंग और लशकर सेनपती के नाम से जाना पैचाना जाता था किन्तु अब पंजाब ब्रश्टाचार और नशिले पदार्त से पैचाना जा रहा है लेकिन आम आदमी पार्टी की सरकार पंजाब को फिर से एक बार अपने पुराने बातों से पैचानने लगेगा ऐसा काम आम आद्वी पार्टी सरकार करेगी ऐसी बात इस मोके पर भगवन तमान इन्होंने अपने भार्षन के दोरान कई कि दोस्त का मतलब इस लफज में छुपा हुआ है एक डैश होगा दीजिए बस दो डैश सत्य दो सचाया दो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब जो बताया जाए अकबर ने वीरवल से पूछा कि वीरवल सच और झूठ में क्या फ्रक होता है कि वीरवल ने कि जितना कान और ऐखों में होता तो अकबर ने खाएब क्या मैं समझा निए है ventilर कान से सुनते हैं वह झोट है जो आखोंसे देखतेपेह पासकलश सबंसर्विज चुरुक्त करता अकब ऑन वो कानूं से सुझते आउंब आगों से नीक देखते हैं अब आजकों से पैलते हैं तो अख़ारों का ये काम जो को आधा करें कि यह हो रहा है वरना आजकल देखते हैं एक टीवी चैनल में पंजाब के विरूधी पालिटियों के कान खिषते हुए भगवनतमान ने कहा कि पंजाब का इंजन 90 साल का हो चुका था अपने भाशन के दोरान अरविंद केजरिवाल इन्होंने कहा कि मैं और मेरे सहयोगी सत्ता पाने के लिए राजकारन में नहीं आये हैं बलकि समाज की सेवा करने जैसे स्कूल अस्पताल का नया निर्मान करना जिससे सभी तपके के बच्चे अच्चे से पड़े और वो भी बीना कोई डोनेशन दिये उन्होंने आगे ये भी कहा कि मुझे भरष्टाचार करना और धर्म की राजनिती करने कोई भी दंगल करवाना आता नहीं है मैं सिर्फ मेरे देशवासियों को अच्छा जीवन सुखद जीवन देना चाहता हूँ कि हमें चोरी करने नहीं आते हैं हमें ब्रश्टाचार करना नहीं आता हमें गाजनीती करने नहीं आते हमें गुंदागर्दी करने नहीं आते हमें दंगे कराने नहीं आते हमें नफरत सबानी नहीं आते हमें राजनीती करने नहीं आते हमें कान करना हमें सुवून अस्पताल बनाने आते हैं मैं आज इस मंच के जड़िये आप सब को अमंतलित करता हूं दर्दा साब आप भी दिल्ली आते हैं इस बर चलिए जाने दिखाते रहे हैं कि स्कूल अस्वताल जिल्दी के हमने बनाई है इतने शांदार पेले दिल्ली में मुझे पता चला माहराष्ट्र में सरकारी स्कूलों का बुरा हाल है कि नहीं है कि अच्छब को बुरा हाल है पर दिल्ली में भी बहुत पुरा हाल है तो सरकारी सुखुन मुड़ा था दिवारे कूटी पड़ी चुछ चुत पूटी पड़ी थी बच्चे आते नहीं थे आरे तो अंतरा बीज मलें दिनता करके खरचनी जाते थे टीचर पढ़ाते नहीं थ है ऑर डिल्ली इक ना खरावा का था आ अज डिल्नी के सरकारी स्कूल इतने शांदार होगों है कि इतने शांदार हो गया है मैं आपको दो ही बाते बताँगा मैं अपने मुने हो अपनी आरीफ करों हुध noon तो अच्छा नहीं लगता लेकिन डो इस बार दिल्ली के सरकारी स्कूलों के बार्वी क्लास के नतीजे 99.7% नतीजे प्राइबेट के भी नहीं आए इतनी नतीजे प्राइबेट को बहुत पीछिछ पूल दिया आप सरकारी स्कूल इस साल दिल्ली में चार लाख बच्चों ने अपने प्राइबेट स्कूलों से नाम कटाके सरकारी स्कूल ने भीजना चाहता था अर्विन्द किज्रिवाल इनके हर स्टेट्मेंट पर तालियों की बारिश हो रही थी आने वाले आगामी 2024 के लोकसवा चुनौव में आमादमी पार्टी जीतने के लिए या किसी को हराने के लिए गठबंदन नहीं करेगी क्योंकि हमारा लक्ष विजय पाना है उसके लिए भारत के 130 करोड लोगों से हमारा गठबंदन हुआ है ना ही किसी पार्टी से ऐसी बात भी इस मोके पर भाशन के दावरान दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन्द किज्रिवाल इन्होंने कही पहली बार जब दिल्ली का मुख्यमंतरी बना दोगजार अर्व दिसंबर में पहली बार मुख्यमंतरी बना उनन्चास दिन के बाद इस तीसा दिया था भारत के आद दुनिया के आज में ऐसा कोई वाक्या नहीं है कि उनल्चास दन में आद में खुद वो खुद दूसीयम के पुछी जोग तो यहां पे सत्ता भोगने और सत्ता पाने के लिए नहीं आए देश बचाने के लिए आए तो दो हजार चौबिस हमारा लक्ष नहीं है हमारा लक्षि क्या है आप भॉगवान को मांते हैं कौल मानता है जर्वात खड़े के मैं भी मंदिर जाता हूं भवान को मांता हूं कुममता εν जबले मंदिर जाता हूं कभी τे साथ जयाता हूं कभी सुघर उपके जब पुजा करता हूँ भगवान का तो जब आगम fairly मंजिर जाता है भगवान के साथ बात करता है तो कई पर कुछ मांता हूँ मैं भी मानता हूँ, दो चीजे मानता हूँ, एक तो यह कि हे प्रभू, मेरा भारत जल्द से जल्द दुनिया का नंबर वन देश बने हैं, और उसे नंबर वन देश बनाने में जो भी मैं रोल अदा कर सकूँ, मैं वो रोल अदा करूँ, तो 2024 में आम आद्मी पार्टी का क्यार हो लोगा, वो इंपोर्टन नहीं है, भारत को दुनिया का नंबर वन देश बनाने में आम आद्मी पार्टी का क्यार हो लोगा, केजली वल का क्यार हो लोगा, यह इंपोर्टन नहीं है, और दूसरी चीज मे अब भारत को नंबर वन देश ना देखनू, मुझे प्रिच्वी से मज़ इतुमाना, लिज भारत को नंबर वन देश देखने के बाद ही मरना चाहता हो, उसके पहले मा दीच्टा हुआ। मुझे राजवीती करने नहीं आती है अब तो हमें 2012 में आमार में पार्टी बनी थे अब तो दस साल हो गए राजवीती तो राजवीती करनी नहीं आती है लोगों only काम करना आता है केवल काम करना आता है ये जो आजकर भाजवीती चाली है लाजवीती मतलब रश्टा चाहता है चोडी डकेती है जब दिली में नहीं नहीं सरकार बनी हम देखते थे इतनी छोडी होती थी इतनी अर्विन केजरिवाल इन्होंने भाजप और कॉंग्रेस को आड़े हातों लिया उन्होंने दर्शकों से और जनता से अपिल करती हुए कहां कि यदि आपको ब्रष्टाचार धर्म की राजनिती और दंगल करवाना हो तो आप बेजज़क अन्य पार्टी में जाएं लेकिन यदि आपको अच्छी स्कूले, अस्पताल, बिजली मुप्त और ब्रष्टाचार को जड़ से उखाणना चाहते हो और सच्ची देश सेवा करना चाहते हो तो आप आम आदमी पार्टी में आ सकते हैं आपका स्वागत है एक लड़का है सुधान्शू है, उसके पिताजी प्राइवेट कंपिनी में छोटे सी केह टेकर है, किसी लोवर मिडल क्लास क्लोनी में रहता है, बहुत गरीप परिवार का है इस बारबार ने पास करने के बाद इसका IIT दिली में मेकेलिकलिकल इंजीनिर्टमेशन होता है एक और बच्चा के चुआँ उसके पिताजी मज्दूरे जुखियों में रहता है उसका इस बार SNCUT में मेकेलिकल इंजीनिरिंग मेड़्मेशन होआ है आप सोच के देखे अगर पहले वाले सरकारी स्कूल होते और उन में ये बच्चे पढ़ रहे होते तो गरीब का बच्चा गरीबी बनता मजदूर का बच्चा मजदूरी बनता केर टेकर का बच्चा गरीबी बनता इन बच्चों का कोई भविशे नहीं था सोला लाथ उसके पिता जी कार्ड बूर्ड का काम करते थे करोना के टाइम में दो साथ पहले मौद होगे उसका एडमेशन आईएटी बीएच्जियू में इलेक्ट्रोनिक्स इंजीनिरी के अंदर हुआ है आप लोग सोच लोगे कि पेच्री वाल जो है ना यह पांट साथ एक्जामपल उठाके लिए आया है पिछले तीन साल से हर साल साड़े चार सो बच्चों का हर साल दिल्ली के सरकारी स्कूलों से आईएटी के अंदर इडमिशन हो ला है कि विज्जा जी पिछले तीन साल से साड़े चार सो बच्यों का हमारे सरकारी स्कूलों के आईएटी के अंदर दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केassरिवाल् मुख्यमंत्री भगवंतमान का भाशन काफी असरदार और लोगों में परिवर्तन करने वाला जैसा रहा या ये कहें कि आम आदमी पार्टी ने नाकपूर जिले में चुनाओं की जीत सूनिशित करने के लिए बिगुल इस प्रोग्राम के माद्यम से फूग दिया है नाकपूर के सूरेच भड सबाग्रोय से कैमरा पर संस्वाज बुटले के साथ संजय मीरे बीसे नियूज नाकपूर